समंदर और आपके बीच का रिष्टा एक माँ और बच्चे की तरह है आपको उसका खयाल रखना चाहिए मानता हूं आप ज्यादा से ज्यादा मचलियां पकड़ना चाहते लेकिन ज्यादा मचलियां पकड़ना भी भानिकारख हो सकता है पर यावरण की भलाई इसी में है कि अगली बार समंदर में जाने से पहले एक बार आपस में चर्चा कर लीजिए कि उस दिन आपको कितनी मचलियां पकड़नी है कल मचलियां पकड़ने आपके साथ मैं भी चलूँगा तभी बात कर लेंगे क्या हुआ गले में खराश है? पार्क को लेके तेरे उपर मेरे भाई का दिमाग बहुत सडका हुआ है तेरे भाई की सडके तेरी सडके है किसी और की है मुझे कोई परवा नहीं सोच अगर कुदरत की सडकी तो क्या होगा तुझे आइडिया नहीं है भाई को गुस्सा है तो तेरे साथ क्या होगा तेरे टुक्डे टुक्डे करके समंदर में फैंक देंगे अब कैसे समझाओं तुझे मेरे भाई आकाश, वायू, धर्ती, ये समंदर इनके गुस्से के आगे कोई नहीं टिक सकता आइका दुस्साम तुझे रिखाएंगे, तु बता कुद्रत क्या करेगी, हो जाए मुकाबला, जो जीता पार्क उसका, बोल क्या बोलता है नहीं मालेगा पर तुझे पुरा सीन दिखाने से पहले, मैं छोटा सा सैंपल दिखाना चाहता हूँ I promise, यह बस एक छोटा सा सैंपल होगा भेजो इसको देखो, तुम उसको देखो, भेजो इसको देखो भेजो इसको देखो तुझे अडिया नहीं कि मेरे भाई को सटकेगा, तक क्या होगा अटी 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 अटी